हेलो फ्रेंट आजके इस वीडियो में यहाँ पे मैं find करने चारू point x-axis which is equate distance from the point 5-2 and minus 3-2 तो यहाँ पे सबसे पहले एक को line tracker रहते हैं यह वाले को हम कहते हैं x-axis तो इस साइट जो भी होगा positive में यहाँ पे x-axis यहाँ पे negative में उसी तरह से y y-axis तो यह positive y negative नीचे में जो हता है negative y तो यहाँ पे सबसे पहले माल लेते है let point a equal to 5-2 and b equal to minus 3-2 तो यहाँ पे 5-2 तो x में क्या 5 चलिए यहाँ पे माल लेते हैं इसको x में क्या 5 उसके बाद y में क्या 2 तो यहाँ पे 2 तो यह दुनों के बीच का point हो गया ठेक है a यहाँ पे 5-2 तो x में यह इस साइट positive होता है उसके बाद यहाँ पे अगरा जो चीज़ है x में क्या minus 3 तो यहाँ पे minus 3 यहाँ पे माल लेते हैं और y में क्या 2 तो यहाँ पे माल लेते हैं इसमें यहाँ पे 2 तो यह जो point हो गया इसको मैंने b कहा है minus 32 यह जीज़ है तो यह जीज़ समझना बहुत चाल रही है उसके बाद find the point on x-axis point on x-axis इसका मतलब समझना बहुत चाल रही है तो x-axis में point तो x-axis में जो भी यह है इसमें यह वाला जो भी x-axis इसमें इसमें y का value 0 है तो यहाँ पे चलिए कोई point माल लेते हैं b ठीक है तो यहाँ पे x-axis में point find करना है तो x-axis वाला term को हम x माल लेते हैं x-y-z जो भी है मान सकते हैं तो x-axis में y का value जब ही होगा 0 होगा यहाँ पे हम 0 कर दियें उसके बाद यहाँ पे एक्वी डिस्टेंस है एक्वी डिस्टेंस मतलब बढ़ावर दूरी सेम डिस्टेंस ठीक है तो यहाँ पे यह डिस्टेंस यह एजिम किया गया और यह डिस्टेंस दोनों डिस्टेंस क्या होगा प्रावर होगा मतलब यह डिस्टेंस प्रावर होगा उसके बाद यहाँ पे अगर स्क्यार करते हैं दोनों तरफ में तो पीबेस क्यार पीएस क्यार उसके बाद डिस्टेंस और पीबी पीबी का डिस्टेंस हमको निकालना है तो डिस्टेंस फर्मूला होता है ठीक है यहाँ पे लिख देते हैं डिस्टेंस पीबी का निकालना है तो यहाँ पे निकालते हैं जैसे यह फर्मूला होता है x2-x1 का whole square यहाँ पर x1 का whole square y2 y1 का whole square x2-x1 का whole square y2-y1 का whole square तो यहाँ पर pb square कर देंगे दी हो जाएगा x2-x1 का whole square y2 y1 का whole square अब देखें यहाँ पर p और b तो b का value यहाँ पर है ठीक है minus 3 और यह 2 और p का value है यहाँ पर x0 तो इसको हम x1 कहते हैं यह x2 यह y1 यह y2 तो यहाँ पर हम लिख सकते है x1 की जगा यहाँ भी यह फर्मूला बे बैठा रहे है x2-x1 का whole square तो x2 की जगा x है x1 की जगा minus 3 का whole square plus उसके बाद y2-y1 का whole square तो y2 की जगा यहाँ पर 0 है उसके बाद y1 की जगा minus 2 का whole square उसके बाद pa तो p का हम लिख यहाँ पर है x0 और a का है 5 2 तो यहाँ पर इसको हमाल लेते है x1 इसको हमाल लेते है x2 इसको y1 यह बाद y2 तो यह फर्मूला होता है x2 minus x1 का whole square तो x2 यहाँ पर 5 और x1 है x का whole square उसके बाद y2 minus 2 minus 0 का whole square ट्रीक है यह सब चीज़ लिखना है उसके बाद यहाँ से हम solve कर रहे है तो x minus minus 0 जागा plus 3 का whole square 0 minus 2 minus 2 का whole square equal to 5 minus x का whole square 2 minus 0 का square 2 का whole square ट्रीक है अब यहाँ पर a plus b के फर्मूला पर बाद रहे है a plus b का whole square पर इसको लिख सकते है a square plus b square plus 2 a b तो यहाँ पर x square 3 का square 2 into x into 3 2 का square होता है 4 यहाँ पर x square 3 का square 9 इसको solve करेंगे यह 6 x minus 10 x उसके हाँ 25 plus 4 29 अब यह चीज़ आया उसके हाँ क्या करते है सारी को एक तरफ ले जाते है ठीक है तो x square 6 x plus 13 यह वाले को सारी को इधर move करा रहे है तो यह होज़ागा minus x square यह minus में है तो यह plus में यह plus में है तो यह minus में equal to 0 x square x square एक टर्म कातम 6 और यहाँ पर 10 यह दुनों को add करेंगे तो यह 16 x हो क्या उसके बाद 29 में से 13 जाएगा यह plus में यह minus में तो यह 6 हो जाएगा उसके बाद 2 में हो 1 क्या 1 बड़ा बेले का सारी लेते minus 6 minus 16 equal to 0 तो यहाँ पर 16, 16 को प्रावर को दर ले जाएगे यह plus 16 गो जाएगा x equal to 16 by 16 यह multiplication में divide में चड़ गया यह एक बाद में कट गया x का value यहाँ निकला 1 तो x का value यहाँ पर निकला 1 ठीक है तो यहाँ पर हम लेख सकते हैं यह point यहाँ पर p 1 और 0 ठीक है जोकि ऐसा point है जोकि यहाँ से यहाँ तक का equal distance पर है यह इसके equal distance पर है ठीक है तो इसी दरह से question का solve की जाता है तो यहाँ पर पहला चीज़ है x axis तो x axis में जो भी y का value होगा 0 x का value पता नहीं है तो यहाँ पर x कर जाता है ठीक है उसके बाद तो equal distance पर दो same distance तो यहाँ से यहाँ तक का बड़ावर इसका मतलि यह हो जाएगा pb equal to pa यह equal distance उसके बाद distance formula का use करके यहाँ पर यहाँ पर x to minus x1 का whole square plus y to minus y1 का whole square यह सब use करके आराम से question solve कर देंगे quadratic equation आ जागा square solve कर देंगे बाद x के लादो निकल जाएगा तो इसी दिल आज सौब कर जाता है तो मैं आसा करता हूँ कि वीडियो आपको समझ में आगे होगा तो आज की वीडियो में इतने ही मिलते है नही वीडियो में नए टॉपिक के साथ thank you